Hello students, welcome to in my channel smartstudy. Students, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली worksheet नंबर 55 करेंगे, जो कि class6to8 के लिए है। ये worksheet 7 सितंबर 2020 की है। स्टूडेंट, यहाँ पे आप अपना नेम लिखेंगे और यहाँ पे अपने क्लास टीचर का नेम लिखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. Worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. Metro train has become the part and the parcel of the life of Delhiites. Travelling through metro has become very easy. Under unlock 4, we are waiting earlier for the metro services resume. Let us answer the following question using the metro route map given below. तो आप लोगों को पता है कि जब से लॉकडाउन हुआ है तब से मेट्रोज को बंद कर दिया गया है। तो अब बेटा आज से 7 सितंबर से जो मेट्रोज हैं वो कुछ रूट्स पर स्टार्ट हो रही है। तो आज हमें यहाँ पे एक मैप दिया गया है, हम इस मैप की सहायता से कुछ क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो आइए देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चंस दिए गए हैं। Which is the nearest metro station to your house? आपके हाउस के पास में, आपके घर के पास में जो भी मेट्रो स्टेशन है आपको यहाँ पे उसका नाम लिखना है। तो आइए करते हैं इसका आंसर बेटा। देखिए क्या होगा। The nearest metro station on to my house, the nearest metro station to my house is Peeragarhi metro station. बेटा आपके घर के पास में जो भी मेट्रो स्टेशन होगा आप उसका यहाँ पे नाम लिख दीजिएगा। मैंने पीरागढ़ी का नाम लिखा है, आपको जिसका लिखना हो आप उसका नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। देखिए, name the station which are between New Delhi metro station and Kashmiri Gate metro station. आइए हम देखते हैं, पहले मैप में आंसर ढूंढने की कोशिश करते हैं, उसके बाद इसका आंसर लिखेंगे। वो यहाँ पे पूछ रहे हैं कि New Delhi metro station and Kashmiri Gate metro station के बीच में कौन से स्टेशन आते हैं। तो बेटा ये रहा न्यू दिल्ली मेट्रो स्टेशन और ये रहा कश्मीरी गेट मेट्रो स्टेशन। तो चांदनी चौक और चावड़ी बाजार दो ऐसे मेट्रो स्टेशन हैं जो इन दोनों के बीच में आते हैं। तो आइए करते हैं इसका आंसर बच्चा। देखिए क्या है बेटा answer. Between the New Delhi metro station and Kashmiri Bazaar metro station come the Chawri Bazaar metro station and Chandni Chowk metro station. ठीक है, तो ये इसका सेकंड का आंसर है। एक बार फिर रिपीट करती हूँ बेटा। Between the New Delhi metro station and the Kashmiri, Kashmiri metro station, Kashmiri Gate हो जाएगा बेटा यहाँ पे, ठीक है, Kashmiri Gate metro station come the Chawri Bazaar metro station and Chandni Chowk metro station, यहाँ पे गेट कर दीजिएगा। ठीक है, ये दो स्टेशन अभी हमने देखे थे। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, how many line pass through Rajiv Chowk metro station. आइए इसका आंसर पहले सॉल्व करने की कोशिश करते हैं बेटा। ये रहा राजीव चौक, वो कह रहा है राजीव चौक से कितनी मेट्रो लाइंस पास होती हैं। तो देखिए फर्स्ट है blue line and second is yellow line, तो टू लाइंस पास होती है। आइए इसका आंसर करते हैं बेटा।
देखिए two lines depart from Rajiv Chowk metro station, yellow line and blue line. देखिए two line departs from Rajiv Chowk metro station, yellow line and blue line. आइए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। Name the line on which Jorbagh station fall. तो देखिए जोरबाग जो स्टेशन है वो किस लाइन पर आता है। आइए करते हैं इसका आंसर बेटा। ये रहा जोरबाग मेट्रो स्टेशन, ये कौन सी लाइन पर है? येलो लाइन पर। तो कौन सी लाइन पर आता है बेटा? येलो लाइन पर। आइए लिखते हैं इसका आंसर बेटा। Jorbagh metro station is on yellow line. Jorbagh metro station is on yellow line. अभी हमने देखा है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन करते हैं बेटा। देखिए क्या दिया गया, how many station are there between Jorbagh and Kashmiri Gate, name them. Total number of station and name the stations. तो हम यहाँ पे देखते हैं कि कितने स्टेशंस आते हैं बेटा। देखिए यहाँ पे जोरबाग एंड कश्मीरी गेट के बारे में पूछा गया है कि यहाँ से लेके यहाँ तक कितने स्टेशंस आते हैं। देखो जोरबाग, लोक कल्याण मार्ग, उद्योग भवन, पटेल नगर, राजीव चौक, नई दिल्ली, चावड़ी बाजार, चांदनी चौक और कश्मीरी गेट। तो आइए करते हैं इसका आंसर बेटा। तो आइए करते हैं स्टूडेंट आंसर बेटा। और total ten metro station comes between Jorbagh and Kashmiri Gate. Their names are Kashmiri Gate, Chandni Chowk, Chawdi Bazaar, New Delhi, Rajiv Chowk, Patel Nagar. एक बार फिर हम करते हैं कश्मीरी गेट, चांदनी चौक, चावड़ी बाजार, न्यू दिल्ली, राजीव चौक, पटेल नगर। आइए आगे देखते हैं बेटा। सेंट्रल सेक्रेटरीट, उद्योग नगर, लोक कल्याण मार्ग एंड जोर बाजार। तो टोटल कितने स्टेशन है बेटा? टेन। यहाँ पे आपको देखा जाएगा कश्मीरी गेट से लेकर हमने जोर बाजार टोटल जो बीच में काउंट किए हैं, टोटल काउंट किए हैं, वो कितने मेट्रो स्टेशन है? टेन मेट्रो स्टेशन है। तो बेटा आज की worksheet कंप्लीट होती है। अपनी worksheet कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you students.